हम दो तरह की chakli बनाने वाले हैं, यानी कि मुर्की बनाने वाले हैं आज हम। वो भी एक हम बनाएंगे आटा के साथ और दूसरा हम बनाएंगे बेसन के साथ। और ये भी आज बताएंगे कि अगर आपके पास machine ना हो तो आप इसे घर में बिना machine के कैसे बना सकते हो। आप देख सकते हो ये कितना क्रिस्पी भी बना हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम आटा वाला को शुरू करेंगे। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर दो कप आटा ले रही हूँ। पहले हम दो कप आटा को छन्नी में अच्छे से छान लेते हैं। बहुत इजी रेसिपी है दोस्तों, एक बार बनाना ज़रूर, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा, बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। पहले हम आटा को अच्छे से छान लेंगे। यहाँ पर हमने यहाँ पर आटा को अच्छे से छान चुके हैं और एक्स्ट्रा को हम अलग कर देते हैं। उसके बाद हमें कुछ नहीं करना होगा, एक क्लीन कपड़ा लेंगे जो कि किचन टॉवल होगा और उसमें हम जो आटा को हमने छान कर रखे थे ना, उसी आटा को हम इसमें डाल देते हैं। मैं जिस तरीके से दिखा रही हूँ ना, बिल्कुल उसी तरीके से ही करना और इसे हम बिल्कुल इसी तरीके से ही फोल्ड कर देंगे। मैं जिस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ ना, आप उसी तरीके से फोल्ड करना तो बिल्कुल नहीं खुलेगा कि मेस भी नहीं होगा। मैं यहाँ पर कढ़ाई में थोड़ा सा पानी ले रही हूँ। पानी को हम अच्छे से गर्म कर देंगे। आप चाहे तो एक स्टैंड के ऊपर एक प्लेट में रख सकते हो या फिर स्टीमर के साथ भी रख सकते हो। मैंने आटा को टॉवल में इस तरह से स्टीमर के ऊपर रखकर 10 मिनट के लिए ही स्टीम होने के लिए छोड़ देते हैं। उसी बीच हम क्या करेंगे ना, बेसन का मुर्की यानी कि बेसन का chakli के लिए प्रिपरेशन कर लेते हैं। मैं यहाँ पर बेसन की chakli बनाने के लिए ले रही हूँ दो कप बेसन और इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा हींग, दो टेबलस्पून हम यहाँ पर सफ़ेद तिल डालेंगे। मैं यहाँ पर तीन टेबलस्पून ऑयल डाल रही हूँ। इसे क्या होगा ना, ये अच्छे से खस्ता बनेगा और कुरकुर भी बनेगा। और पहले हम इसे हाथों से मिक्स कर लेते हैं और ज़्यादा मसाला नहीं डालने वाला है यहाँ पर। बहुत सिंपल बेसिक मसालों के साथ हम इसे प्रिपेयर करेंगे। बिल्कुल बाहर जैसा ही बनेगा पर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। घर में बन रहा है तो अच्छा भी रहेगा, कोई मिलावट नहीं रहेगा। मैं यहाँ पर इसे अच्छे से पहले मोयन को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ बेसन के साथ। इस तरीके से पहले अच्छे से मिक्स करना। उसके बाद आप थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करके इसका एक स्मूथ डो बना लेना। एक ही बार में ज़्यादा पानी ऐड मत करना, नहीं तो ये सोगी हो जाता है। क्योंकि बेसन है ये, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करके इसका एक स्मूथ सा डो बना लेंगे। जिस बीच हमारा आटा का chakli बनाने के लिए आटा स्टीम हो रहा है ना, उसी बीच हम बेसन को भी अच्छे से नीट करके रख लेते हैं। मैं यहाँ पर इसे अच्छे से नीट कर रही हूँ जैसे कि बहुत अच्छा बने। बिल्कुल इसी तरीके से आप नीट करना।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए ना दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लेना। मैं हमेशा रियलिस्टिक वीडियो ही डालती हूँ जो वास्तव में बनता भी है। अगर आप कह रहे होंगे कि मैं एक दिखा रही हूँ और आप अगर उसे बना रहे हो ना, बिल्कुल भी नहीं बन रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा दोस्तों, बहुत अच्छे से बनेगा। तो इसे हम कवर करके साइड में रख लेते हैं। तो चलते हैं हमारा आटा को चेक करने के लिए, क्योंकि 10 मिनट हो चुका है। 10 मिनट ही स्टीम करना, ज़्यादा स्टीम करने की ज़रूरत नहीं है। तो चलते हैं हम इसे ठंडे करने के लिए। ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छे से ओपन करते हैं। बिल्कुल भी मेस नहीं होगा। आप देख सकते हो किस तरीके से एक ठोस पदार्थ में ट्रांसफ़र हो चुके हैं। तो इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो पहले हम इसको अच्छे से ब्रेक करेंगे। atta chakli आप सोच भी नहीं सकते। आप सोच रहे होंगे कि हमने तो चावल में से बनाना सीखा था, आटा से किस तरह बनेगा। अगर आप इस तरीके से बनाओगे ना, चावल चकली से बहुत अच्छा बनेगा और टेस्टी भी लगेगा। पहले हम इस तरीके से जो कुटनी होती है ना, उससे हम इसे अच्छे से ब्रेक कर लेते हैं। उसके बाद हम इसमें कुछ मसाला ऐड करने वाले हैं। इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा काश्मीरी वाली रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ही हम यानी कि दो टेबलस्पून हम यहाँ पर सफ़ेद तिल डालेंगे, क्योंकि तिल से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा रहता है। मैं यहाँ पर एक चुटकी भर हींग भी ऐड कर रही हूँ और कुछ मसाला हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, ज़्यादा तामझाम नहीं करने वाले हैं। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप सोच रहे होंगे कि स्टीम हम क्यों करेंगे, बिना स्टीम के क्या नहीं होगा? नहीं होगा दोस्तों, आप ज़रूर स्टीम करना। स्टीम करने से इसका जो जो गेहूं का एक स्मेल होता है ना, बहुत अच्छे से चला जाता है। आप जब भी नीट करोगे ना, उससे आपको भी फील होगा ये कितना हल्का लग रहा है। जो इसका इलास्टिसिटी होता है ना, वो कम हो जाता है। जो ग्लूटेन का मात्रा होता है जिससे हमारा इलास्टिसिटी बढ़ती है ना, वो कम हो जाता है। तो इसे अच्छे से नीट करने के बाद इसे 10 से 15 मिनट, आप चाहे तो हाफ एन आवर भी इसे रेस्ट पे दे सकते हो। हाफ एन आवर के लिए इसे हम रेस्ट में छोड़ देते हैं। उसी बीच हम हमारे बेसन वाले चकलियों को देख लेते हैं। मेरे पास चकली बनाने के लिए छांचा था, तो इसलिए मैं आपको दिखा रही हूँ। इस स्टार वाले छांचे से ही हम बनाएंगे। पहले इस स्टार वाले छांचे से हम बनाएंगे बेसन वाली चकली और दूसरे वाले में हम बनाएंगे आटा वाली चकली। पहले हम छांचे को अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। ऐसा करने से बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, बहुत ही इजीली हो जाएगा। इसीलिए हम सभी को अच्छे से ग्रीस कर लेते हैं। थोड़ा सा ऑयल के साथ ही हम इसे ग्रीस करने वाले हैं। जिस छांचे को हम यूज़ करेंगे उसे हम इस तरह से इंसर्ट कर लेते हैं और उसी बीच हम क्या करेंगे ना, बेसन का डो लेंगे। इसे हम इस तरह से रोल करने के बाद इसमें हम डाल देंगे। इस बटन को प्रेस करके हम ऊपर की तरफ इसे उठा लेते हैं। उसके बाद ही हम इसे फिक्स करेंगे, नहीं तो बिल्कुल फिक्स नहीं होगा।
इसे अच्छे से फिक्स करने के बाद हम इस तरीके से इसे राउंड राउंड घुमाएंगे। जब फास्ट निकलेगा ना तो अब हम क्या करेंगे ना, हाथों से इसे थोड़ा सा साइज कर लेते हैं। उसके बाद हम हल्के हाथों से ही इसे राउंड राउंड इसे प्रेस करते जाएंगे और इस तरीके से घुमाते जाएंगे। आप देख सकते हो कितने अच्छी तरीके से बनकर रेडी हो रहा है। बेसन वाली चकली है ये, हमने आटा को रेस्ट पे अभी छोड़ा है और ये बेसन वाली चकली, हम बेसन वाली चकली को ही पहले बना रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना स्मूथली और कितना इजीली निकल रहा है। बहुत आराम से निकलेगा, बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने अकॉर्डिंगली इसका साइज़ सेट करना, आपको जितना बड़ा चाहिए या फिर छोटा चाहिए। जब भी हो जाए ना, आप इसे चाकू की मदद से किस तरह से कट करना और इसके एंड को थोड़ा सा प्रेस कर लेना। अगर आप इसे प्रेस नहीं करोगे ना दोस्तों, अगर ये तेल में आप जब भी डालेंगे ना ये खुल सकता है, इसलिए हम थोड़ा सा एंड को प्रेस कर देंगे। अभी हम देखेंगे कि अगर आपके पास मशीन ना हो तो आप किस तरीके से चकली बनाएंगे। तो आप इस तरीके से छोटी सी लोई ले लेना, उसके बाद आप इस तरीके से इसे रोल करते जाना बहुत ही हल्के हाथों से। जब ये थोड़ा सा पतला रोल हो जाए ना, उसे आप इस तरीके से घुमा घुमा कर इसे चकली का शेप दे देना और एंड को थोड़ा सा चिपकने देना, नहीं तो ये खुल सकता है, इसलिए हम एंड को हम थोड़ा सा प्रेस कर लेते हैं उसके साथ। बिना मशीन के आप इस तरीके से बना सकते हो। अब हम कढ़ाई में लेंगे तेल। तेल को हम अच्छे से गर्म करने के लिए छोड़ देते हैं। यानी कि आप सोच रहे हैं तेल कितना गर्म होना चाहिए, तेल को हम मीडियम हीट में ही गर्म करेंगे, ज़्यादा हीट नहीं करेंगे, नहीं तो बाहर से जल सकता है, वो अंदर से बिल्कुल भी नहीं पकेगा और क्रिस्पी भी नहीं लगेगा। ये हमें खाने के लिए क्यों अच्छा लगता है, क्योंकि इसका क्रिस्पीनेस के लिए जो मुड़ मुड़ होता है ना, उसके लिए हमें खाने के लिए अच्छा लगता है। अगर वो मुड़ मुड़ नहीं बनेगा तो क्या चकली बनेगा। तो चलते हैं आटा का छांचे को हम फिट कर लेते हैं। आटा को भी बिल्कुल उसी तरीके से रोल करके इसमें इंसर्ट कर लेंगे और इसे अब हम अच्छे से क्लोज कर लेते हैं इसका लीड को। तो चलते हैं atta chakli किस तरह से बन रहा है देखते हैं। पहले तो हम इसे दो तीन बार प्रेस करेंगे जैसे कि ये अच्छे से फिट हो जाए। उसके बाद हम चकली प्रिपेयर करेंगे। आप देख सकते हो कितना स्मूथली ये निकल रहा है। मैं आपको बिना कट के दिखा रही हूँ कितना स्मूथली निकल रहा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है ना दोस्तों। जब भी आप जितना बड़ा चाहते हो उतना शेप देने के बाद इस तरीके से आप कट करके इसका एंड को आप फिक्स कर सकते हो। पहले हमारा तेल अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं चेक कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर बेसन वाली चकली को छानेंगे। गैस बिल्कुल अभी लो टू मीडियम फ्लेम पे ही रहेगा, नहीं तो ये क्रिस्पी और कुरकुरा बिल्कुल भी नहीं बनेगा। अगर हाई फ्लेम पे आप इसे कुक करेंगे ना, ये बिल्कुल क्रिस्पी नहीं बनेगा। जब हमारा बेसन वाली चकली छान रहे हैं ना, उसी वक्त हम हमारा आटा वाली चकलियों को भी रेडी कर लेते हैं।
सारे चकलियों को हम इस तरीके से घुमा घुमा कर ही रेडी करेंगे। जब भी आप इसे बना रहे होगे ना, आपको भी बहुत मज़ा आएगा इसे बनाने वक्त, क्योंकि इतने प्यार से, इतने आराम से ये बन रहा है ना, बहुत अच्छा लगेगा। अब हम दिखाते हैं कि आटा वाली चकली को हम बिना मशीन के किस तरह से प्रिपेयर करेंगे। जिस तरह से मैंने बेसन वाले चकलियों को दिखाया था ना, उसी तरह से ही हमने आटा वाली चकलियों को ही प्रिपेयर करेंगे। थोड़ा सा छोटा सा लोई ले लेंगे और इसे हम इस तरीके से पतला पतला हल्के हाथों से ही इसे हम रोलन करेंगे और उसके बाद ही हम मुटकी के शेप में बिल्कुल इस तरीके से राउंड राउंड शेप दे देंगे। और ये फ्राई होने के बाद कितना क्रिस्पी बना है वो भी हम दिखाएंगे लास्ट में। और इस तरीके से हमारा आटा वाली चकली भी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। हाँ दोस्तों, हल्के हाथों से करना, नहीं तो ये टूट भी सकता है। और इसका एंड को थोड़ा सा प्रेस कर लेना। यहाँ पर हमारा बेसन वाली चकली भी ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है, यानी कि आप कैसे समझो कि ये रेडी हो चुका है, क्योंकि ये अच्छे से फ्लोट कर रहा है ऊपर। अगर चकली अच्छे से फ्लोट करे ना ऊपर, आप समझ लेना कि अच्छे से पक रहा है। आप देख सकते हो इसमें ज़्यादा बबल्स नहीं निकल रहा है, ये अच्छे से फ्लोट कर रहा है, इसीलिए यानी कि हमारा चकली ऑलमोस्ट कुक हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकाल कर रख लेते हैं प्लेट में। जब जितना ठंडा होगा ना उतना ही क्रिस्प बनते जाएगा। उसी बीच हम हमारे आटा वाली चकलियों को भी फ्राई कर लेते हैं। जब भी आप चकली तेल में डालो ना, दो मिनट के लिए आप बिल्कुल भी उसे टच मत करना, नहीं तो ये टूट सकता है। दो से तीन मिनट के बाद जब ये सेट हो जाए ना, थोड़ा सा क्रिस्पनेस आ जाए ना, उसके बाद आप इसे टच करना, यानी कि पलट देना, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं टच करना। अब हम दो से तीन मिनट के बाद इसे हल्के हल्के हाथों से ही पलट देते हैं। इसका एक प्यारा सा कलर आ चुका है। आप सोच रहे हो कि इतना कलर अच्छा किससे आया है, क्योंकि हमने जो रेड चिली और हल्दी पाउडर यूज़ किया था ना, इसी वजह से ही इसका कलर इतना प्यारा आया है। अब आप इसका क्रिस्पनेस भी देख सकते हैं। अगर पसंद आए दोस्तों प्लीज़ लाइक।